2033 तक क्या bitcoin एक मिलियन का जो उसका माइलस्टोन है वो अचीव कर पाएगा या नहीं? आज हम इसी चीज़ में के बारे में बात करेंगे। तो मैं 2033 यानी कि आज से लगभग नौ साल बाद bitcoin की जो वैल्यू अभी साठ सत्तर हज़ार डॉलर्स में घूम रही है, अभी सिक्सटी सिक्स पे चल रही है, क्या ये 2033 में एक मिलियन की वैल्यू को टच कर पाएगा कि नहीं? इसकी जो प्रोबेबिलिटी है वो कितनी है और क्या ये सच होगा कि नहीं, हम इसी चीज़ को इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले आप जो देख रहे हैं ये एक चार्ट है और ये चार्ट है जिसमें ये जो रेड लाइन है ये दिखाती है कि कब कब bitcoin हॉल्विंग हुई है। तो पहली bitcoin हॉल्विंग नवंबर तेरह में हुई थी, उसके बाद फिर सोलह में हुई, नहीं शायद नवंबर बारह में हुई थी, ये ये लाइन गलत लग गई है। पहले तो उस समय मतलब नहीं था क्योंकि उस समय लोगों को ना पता था ना उतनी अडॉप्टेबिलिटी थी। अभी हम 2016 से सही सही शुरू करेंगे तो जुलाई 2016 में एक बार हॉल्विंग हुई, फिर मई 2020 में हुई और अभी रिसेंटली 19 अप्रैल को हॉल्विंग हुई है। हालांकि यहाँ पे 15 अप्रैल का दिखा रहा है, रीजन बीइंग कि मैंने वीकली के टाइम फ्रेम पे सेलेक्ट किया है, तो जो स्टार्ट ऑफ द वीक होता है उसी पे, उसी के दिन के नाम की कैंडल होती है, इसलिए ये 15 अप्रैल दिखा रहा है। तो अगर हम यहाँ देखें तो जो दो हज़ार सोलह, दो हज़ार सोलह मतलब bitcoin अभी बहुत नया था, बहुत नया था और बहुत सारे लोगों को इसके बारे में पता नहीं था, जिनको पता नहीं, जिनको पता भी था वो ऐसे लोग बहुत कम थे। तो 2016 में जब आप यहाँ से देखेंगे तो प्राइस आके यहाँ पे बढ़ा है, यहाँ पे कितने पे गया है, यहाँ पे गया है बीस हज़ार डॉलर को 2018, मतलब दो साल तक ये इसी, इसी जोन में कंसोलिडेट करता रहा और दो साल बाद ये पहुंचा था अपने अट्ठारह, अट्ठारह हज़ार पे, उन्नीस हज़ार, उन्नीस हज़ार। और ये तब जब हॉल्विंग हुई थी तब कितने पे था, तब था 805 डॉलर पे, ठीक। अब आप समझिए कि 805 से ये पहुंचा अट्ठारह हज़ार। अब उसके बाद वहां से फिर अपना कंसोलिडेशन वगैरह हुआ, सब चीज़ें चली नॉर्मल जो कुछ है उसके बारे में खैर इस वीडियो में नहीं डिस्कस करेंगे हम लोग। उसके बाद, उसके बाद क्या हुआ कि उसके बाद जब दूसरी हॉल्विंग हुई जो कि मई 2020 में हुई, तो यहाँ से देखिए, अब यहाँ से यहाँ पहुँचने में इसको लगभग दो साल लगे थे। अब यहाँ से यहाँ पहुँचने में अगर हम ये वाला माने, ये वाला माने या फिर ये वाला माने, दोनों में से कोई भी मान सकते हैं। तो अगर हम इस वाले की बात करें तो दो इक्कीस बीस से एक साल के अंदर, मतलब मई से और नवंबर, तो एक साल डेढ़ साल, एक साल दो तीन महीना मान लो आप। और यहाँ पे अगर आप देखें तो मार्च इक्कीस, मतलब ये तो एक साल के अंदर ही अंदर यहाँ आ गया। अब हॉल्विंग किस प्राइस पे हुई थी? हॉल्विंग हुई थी नौ हज़ार eighty eight, nine 9000 9088 के आसपास हुई थी यहाँ पे, 9000 मान लेते हैं, और यहाँ पे पहुंचा ये 60 पे। कब? ये 2021 में। 2022 में ये यहाँ पहुंचा 65 पे। तो आप समझिए कि अगर आप एक, अगर पुराना वाला भी हम देखते, जो यहाँ पे लाइन थी जो 2012 की हाल्विंग थी, तो उसके बाद अगर आप कहीं ध्यान से देखेंगे तो इस एरिया में, इस एरिया में हल्का सा प्राइस ऊपर गया है। इसका मतलब प्राइस तभी भी बढ़ा था, लेकिन इतना बढ़ा था कि उसको आज के मैप में वो दिखता भी नहीं है आज के चार्ट में। तो हर हाल्विंग के बाद प्राइस बढ़ता है, ये तो आपने कहीं ना कहीं सुना ही होगा। तो 2012 के बाद प्राइस बढ़ा और उतना खास नहीं बढ़ा। 2016 के बाद प्राइस बढ़ने में लगभग दो साल लग गए, एक साल डेढ़ साल लग गए, और उसके बाद 2000 जब 20 की हाल्विंग हुई तो उसके बाद एक साल के अंदर ही अंदर प्राइस बढ़ गया, और थोड़ा मोड़ा नहीं बढ़ा है, कितना बढ़ा है? अगर हम साठ हजार माने और तो छः गुना प्राइस बढ़ा है। यहाँ आप देखिए तो साठ हजार, नौ हजार से साठ हजार, छः गुना लगभग प्राइस बढ़ा है। अब हम आते हैं अपनी रिसेंट की हाल्विंग पे। रिसेंट की हाल्विंग हुई थी 19 अप्रैल 2024 में। 19 अप्रैल 2024 को जब हाल्विंग हुई थी तो जो प्राइस था वो कहीं ना कहीं आज के ही प्राइस के हिसाब से था, साठ पैंसठ हजार डॉलर पे, पैंसठ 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 सड़सठ हजार डॉलर पे था। उसके पहले एक बार इसने ऑल टाइम हाई मारा था सेवेंटी टू थाउजेंड डॉलर्स। तो अब यहाँ से प्राइस ऊपर जाना बहुत ही स्वाभाविक है, क्योंकि इसकी जो पुराना इतिहास है वो ये बात को सपोर्ट करता है। अगर आप कोई भी देखें, आ, कोई भी हाल्विंग देखें तो उसके बाद प्राइस ऊपर जा ही रही। तो ये तो हुआ कि हम चार्ट देख के और पुराने हाल्विंग के हिसाब से एक ये सजेशन या एक कंक्लूजन पे आए कि भाई प्राइस ऊपर जाने वाला है। तो इससे तो कोई मतलब इस ये तो कहीं बात छुपी नहीं है कि प्राइस ऊपर जाने ही वाला है। अब हम आते हैं और क्या फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से प्राइस ऊपर जा सकता है। तो सबसे पहले चलेंगे, अगर हम ये वाला चार्ट देखें, ये चार्ट ये दिखाता है कि 11 जुलाई सॉरी 11 जून 2024 को सबसे ज्यादा bitcoin में इनफ्लो हुआ था। Whales have accumulated 1.4 billion worth of bitcoin, ठीक है, ये मतलब 20,600 bitcoin, 20,600 bitcoin. अगर अभी हम BTC to USD डालें तो अभी कितना चल रहा है, अभी छाछठ चल रहा है, 20,600। तो इतने यूएस डॉलर्स का मतलब ये 1.3 बिलियन, ऑफ कोर्स 1.3 बिलियन है, ठीक है, वो यहाँ पे लिखा भी हुई है 1.3 बिलियन डॉलर का 1.4, ओके, तो 1.4 बिलियन डॉलर वर्थ का bitcoin सिर्फ मतलब इस रेंज में अगर आप देखें यहाँ पे जो इनफ्लो हुआ है इस चार्ट में अगर आप देखें तो 11 जुलाई को हुआ है। मतलब लोग, और अगर आप समझे कि अभी जो 19 मिलियन bitcoin बाहर आ चुके हैं, 3 मिलियन और जो bitcoin बचे हैं उसको निकलने में लगभग अभी 100 साल लगेंगे। और हाल्विंग हो गई है 19 अप्रैल 2020 को, 2024 को। और अब जो है, अब प्राइस इसका बढ़ने वाला है, जो कि हम इसके पुराने जो इतिहास है उससे जान सकते हैं। यहाँ पे भी बढ़ा है, यहाँ पे भी बढ़ा है, और यहाँ पे बढ़ना ही है। तो एक तो ये हो गया कि प्राइस बढ़ना है, दूसरा ये हो गया कि अब बहुत कम bitcoin बचे हैं जो कि माइन किए जा सकते हैं, क्योंकि 3 मिलियन को अभी बाहर निकलने में 100 साल लगेंगे। तो अभी 19 मिलियन में ही काम चलाना पड़ेगा, 19-20 मिलियन में हमें। और अगर आप देखें तो पिछले जो इस इस ये जो चार्ट दिखाता है कि 20,600 bitcoin मतलब का इनफ्लो हुआ है ग्यारह ग्यारह जून के आसपास। तो अब आप समझिए कि जो एडॉप्शन है वो बढ़ रहा है। तो इस हिसाब से आप जान सकते हैं कि एक तो बाई जो नेचर है प्राइस बढ़नी चाहिए, दूसरा जो एडॉप्टिविटी बढ़ रही है bitcoin की उससे प्राइस बढ़नी चाहिए, तीसरा हम और भी सारी चीज़ें देख सकते हैं। जैसे एक कंपनी है डी फाइव टेक्नोलॉजीज, ये कैनेडियन कंपनी है और इसके इसने क्या किया है कि अपना जो ट्रेजरी रिजर्व होता है, नॉर्मली जो कंपनी अपने लिए ट्रेजर स्टोर करके रखती है for you know as a backbone कि कोई फाइनेंशियल क्राइसिस हो जाए या बहुत सारी रीजंस के लिए, तो उसको इसने यूएस डॉलर पे पहले होगा, पहले था या कहाँ था, लेकिन उसको अभी इसने हटा के उसको bitcoin के ऊपर डाल दिया। मतलब अब उनका जो मेन एसेट है, मतलब होता है ना कि जब टाइम खराब होगा उसके लिए थोड़ी सेविंग्स काइंड ऑफ थिंग्स, तो वो जो एसेट्स है वो प्राइमरी ट्रेजरी रिजर्व जो है इनके पास, या हम आप देख सकते हैं, वो इन्होंने bitcoin में स्टोर करना शुरू कर दिया। मतलब अब ये बैंक में पैसा नहीं रखे रहेंगे कि जब समय खराब आएगा तो हम ये यूज करेंगे, अब ये bitcoin में पैसा रखेंगे। और 110 bitcoin इन्होंने खरीदा है और ये और ज्यादा खरीदने की प्लानिंग कर रहे हैं। क्या नाम है? डीफाई टेक्नोलॉजीज। अब दूसरी company micro strategy, micro strategy ने भी आ, मतलब खरीदा है bitcoin और ये 500 मिलियन डॉलर्स का bitcoin खरीदा है इन्होंने, 500 मिलियन डॉलर्स का। और ये अभी 200 मिलियन डॉलर्स और रेस करने जा रहे हैं अपनी आ, मतलब और ज्यादा bitcoin खरीदने के लिए। तो मतलब इन्होंने 500 मिलियन डॉलर्स ऑलरेडी लगा दिए, अब 200 मिलियन डॉलर और लगाने जा रहे हैं। तो ये हुआ दो कंपनीज का। उसके बाद ये एक कंपनी है, ये मेडिकल टेक्नोलॉजी की बेस्ड कंपनी है सेमलर, और इसने 17 मिलियन डॉलर जो है वो bitcoin के में लगा के खरीदे हैं और 150 मिलियन डॉलर्स और लगाने की आ, मतलब कोशिश कर, में जारी है ये लोग। तो ये मतलब ऐसी कंपनी जो मेडिकल टेक्नोलॉजीज पे काम करती है वो कंपनीज भी अब bitcoin में घुस रही है।
दूसरी अगर आप एक बात करें तो ये मेटा प्लानेट है, ये कहाँ की कंपनी है सबसे पहले ये देखिए, ये कोई यूएस की कंपनी नहीं है। मतलब नॉर्मली क्या होता है कि bitcoin यूएस में, मतलब एक मान लो नेटिव जो वो वैसे तो bitcoin किसी भी देश का नहीं है, लेकिन अगर आप देखें तो सबसे ज़्यादा ने, नेटिव फीलिंग bitcoin की यूएस में ही होती है कि हाँ यही बना है या एक्स वाई जेड, ठीक है। तो ये यूएस की कंपनी भी नहीं है, ये है जापानीज कंपनी। और ये मेटा प्लानेट ने क्या किया है, इसने 16 मिलियन का bitcoin खरीदा है और खरीदने के न्यूज़ की वजह से, आप ध्यान दीजिएगा, इसने 16 मिलियन का bitcoin खरीदा, 16 मिलियन डॉलर्स का bitcoin खरीदा और खरीदने की न्यूज़ की वजह से इसका स्टॉक प्राइस 10% बढ़ा है। तो अब bitcoin को खरीदना, bitcoin को अपना ट्रेजर बनाना, bitcoin को अपना बैकबोन बनाना, इससे आपके जो कैश फ्लो है या नेटवर्थ है इसमें फर्क पड़े, ये सिर्फ यूएस में नहीं रह गया। अब जापानी कंट्री या सॉरी जापान में भी इसका फर्क पड़ रहा है, जापानीज कंपनीज पे भी इसका फर्क पड़ रहा है कि अगर वो bitcoin को में इन्वेस्ट करती हैं तो लोग उसमें इंटरेस्ट होकर मतलब स्टॉक प्राइस बढ़, बढ़ जाता है। स्टॉक प्राइस ऑफकोर्स इसीलिए बढ़ता है क्योंकि डिमांड बढ़ जाती है उसके स्टॉक की। तो इस हिसाब से आप देखिए तो अब लोग जो है ऐसे बड़ी बड़ी कंपनीज, वेल्स जो है ये है, ठीक है, ये वेल्स अपने अपने जो इन्वेस्टमेंट है, अपनी जो रिजर्व्स है वो bitcoin में कर रही है। दूसरी बात, अभी जब जब ये नौ हज़ार डॉलर पे नौ हज़ार डॉलर पे हाल्विंग हुई थी तो ये साठ पहुंचा। मतलब अगर आप देखें तो साठ डिवाइडेड बाई नौ हमने ऑलरेडी किया था, सिक्स पॉइंट सिक्स, और अभी वाली हाल्विंग सिक्सटी सिक्स पे हुई है। तो आप अगर आप देखें sixty six into six point six six, तो अभी तो इस ट्रेंड का, सिर्फ इस ट्रेंड की अगर हम बात करें तो अगर इसी ट्रेंड को वो फॉलो करे तो ये four hundred and thirty nine thousand dollars पे जाना चाहिए। और अगर हम यहाँ की बात करें तो यहाँ कितने पे था, बीस हजार डिवाइडेड बाई ये कितने पे था, ट्वेल्व, ट्वेल्व हंड्रेड मान लेते हैं, ये सिक्सटीन एक्स गया, ये सिक्स एक्स गया। अगर हम यहाँ यहाँ पे थ्री एक्स भी जाता है तो भी मतलब मान लीजिए ये यहाँ से यहाँ ये सिक्सटीन एक्स पे गया, ये था सिक्सटीन, यहाँ से यहाँ ये गया सिक्स। अगर मान लो उसी हिसाब से और कम कर लो तो मतलब थ्री एक्स टू एक्स कुछ भी रख लो तो भी प्राइस ऊपर जानी है। प्लस अब जो है, अब यहाँ पे एडॉप्शन बहुत कम था, यहाँ पे उससे कम था। अब सबसे ज्यादा अडॉप्शन है, अगर हम कभी की भी बात करें तो bitcoin का अडॉप्शन अब सबसे ज्यादा है। तो उस हिसाब से अगर देखा जाए तो यहाँ के ट्रेंड से भी प्राइस ऊपर जानी चाहिए। प्लस जो इतना एडॉप्शन बढ़ रहा है, इनफ्लो हम सीधा सीधा देख ही पा रहे हैं कि किस हिसाब से बढ़ रहा है, तो उस हिसाब से जो है bitcoin की प्राइस ऊपर जानी चाहिए। और मेरा एक स्ट्रांग बिलीफ ये है कि 2033 तक ये एक मिलियन डॉलर टच कर जाएगा। तो इसी के साथ इस वीडियो के अंत में आते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में।